Hello guys, as you seen कि Dipika ने Ranveer के साथ चीट की। भाई ऐसा हो सकता है? वो तो सब सरेआम करते हैं तो उनकी चीट हो सकती है। आपके, आपको इस वीडियो तक लाने का मकसद ये था कि भाई हम किस साइड पे जा रहे हैं, ठीक है, हमें क्या करना था और किस साइड पे हम निकल पड़े, ठीक है। हमें अपने मुल्कों में जो सुलह करनी थी, एक दूसरे के साथ यूनाइट होना था, ठीक है, हमने अपने मुल्कों में एक तब्दीली लानी थी, ठीक है, लेकिन आज भी हम यूरोपीय मुल्कों का, ठीक है, बाहर के मुल्कों के हम ग़ुलाम हैं। हम सिर्फ ये Dipika के ठुमके, ठीक है, कैटरीना का जो असली चेहरा, इन चीज़ों के पीछे पड़े रह गए और दुनिया कहाँ कहाँ से कहाँ पहुँच गई। आप अंदाज़ा लगा लें कि हम अभी अपने मुख बिला वजह के इख्तिलाफ़ात से नहीं निकलते। कोई भी, ठीक है, जो लीडर है इंडिया में, पाकिस्तान में, ठीक है, कोई ना कोई ऐसी हरकत कर देता है, पूरी आवाम उसकी तरफ लग जाती है। तो भाई हम जब तक डेवलपमेंट की तरफ नहीं जाएंगे ना, पूरी कौम, ठीक है, पूरा बर्रे सग़ीर जनाब साहब ग़ुलाम का ग़ुलाम रहेगा। अगर आप चाहते हैं ना आज़ादी, ठीक है, और control over the world, all over the world, तो भाई हमें इन चीज़ों से निकलना होगा और एक होना होगा सबके साथ, ठीक है। जितना भी हमारा बर्रे सग़ीर का बंदा है, ठीक है, उनके साथ अच्छा बर्ताव रखें, जैसा भी है, ठीक है, उनके साथ बिगाड़े ना, क्योंकि दुनिया हमें अभी तक वही फकिंग इंडियन ही कहती है, ठीक है, जैसा भी हम कर बन जाएं, जो मर्ज़ी कर लें, हमें एक ही वर्ड दिया जाता है, फकिंग इंडियंस। तो इससे बेहतर है ये लफ्ज़ सुनने की बजाय हम अपनी चीज़ों पर कंट्रोल करें, ठीक है, बिला वजह की लड़ाइयों से लोगों की इज़्ज़त करें, ठीक है, दूसरों के मज़हब की इज़्ज़त करें, ताकि वो भी हमारी उसी तरह इज़्ज़त कर, करें। इज़्ज़त दोगे इज़्ज़त लोगे, ठीक है, वो वाला असूल रखो।
बिला वजह नहीं कि जिधर आप के बंदे दस पंद्रह हैं, उधर एक कोई दूसरा आ गया तो उसको आप पकड़ के रगड़ दो। यहाँ पे आगे कोई कुछ सकता नहीं है, ठीक है, बाहर के और यूके में, यूएसए में, यहाँ पे आगे कोई नहीं कुछ सकता हमारा। जो देसी है ना आपस में, वो फिर बड़े एक दूसरे का ना लिहाज कर रहे होते हैं। यही अपने मुल्कों में रख लें तो हम कहाँ से कहाँ पहुँच जाएँ। तो अगर मेरी बातें अच्छी लगी हों तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।